जब जजमेंट ये दे दिया गया कि रामलला को ज़मीन दे दी गई तो मैं सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहता हूँ, वहाँ मुस्लिमों का कुछ नहीं है तो पाँच एकड़ ज़मीन आप क्यों देना चाहते हैं उनको? क्या रिश्वत दे रहे हैं क्या आप? सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं किसी का विरोधी भी नहीं, मैं किसी का समर्थक भी नहीं हूँ। दुनिया जानती है बुद्ध का दर्शन जो है मानवतावादी है, समानतावादी है, अनिश्वरवादी है, अनात्मवादी है, अभाग्यवादी है। इसलिए मैं एक बात कहना चाहता हूँ, दो तीन चीज़ जजमेंट के दौरान जो मैंने टीवी में देखी थी, लोगों के मुँह से सुनी थी, एक तरफ अदालत का ये कहना कि रामलला फलाने सल में रखे गए थे, दरवाज़ा उसमें फलाने में रखा गया था, लगता है ये बाद में जोड़ा गया था, फिर कहते हैं कि ये सिद्ध नहीं कर पाए कि यहाँ जन्म हुआ था, इधर कह पाए कि ये मुसलमान भी उसको नहीं कर पाए। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, वो भी सिद्ध नहीं कर पाए, वो भी सिद्ध नहीं कर पाए, और ये जवाब दिया जाता है कि उनका पूजा पाठ बराबर जारी रहा, रामलला का पूजा पाठ जारी रहा और रामलला को दी गई। क्या सुप्रीम कोर्ट रामलला को भारत की जनता के सामने पेश करेंगे कि ये रामलला है, इनको हमने दी है? ये कहा गया था सबूतों के आधार पर फैसला होगा, लेकिन भावनाओं के आधार पर फैसला किया। ये मैं जानता हूँ कि सारे के सारे नीचे से ऊपर तो लोग मिलकर के एक दबदबा बना करके अल्पसंख्यक कम्युनिटी के लोगों को, चाहे वो बुद्धिस्ट हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे और कम्युनिटी के हो, उनको दबाव देना चाहते हैं। क्योंकि जजमेंट आने से पहले ये कहना आपस में समझौता कर लो, बार बार ये दबाव देना मुसलमान उस ज़मीन को छोड़े, हमको सौंप दे, रामलला को सौंप दे, कभी कहते हैं कि तुम बाहर चले जाओ। मैं ये जानना चाहता हूँ क्या इस देश में विभिन्न धर्मों के मानने वाले लोगों को अपनी पद्धति के अनुसार अपने धार्मिक स्थलों की देखरेख करने का या पूजा करने का अधिकार नहीं है? क्योंकि जब जजमेंट ये दे दिया गया कि रामलला को ज़मीन दे दी गई, तो मैं सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहता हूँ, वहाँ मुस्लिमों का कुछ नहीं है तो पाँच एकड़ ज़मीन आप क्यों देना चाहते हैं उनको? क्या रिश्वत दे रहे हैं क्या आप उनको? क्या खुश करने का एक ड्रामा कर रहे हैं? क्या उनके हाथ में झुंझुना दे रहे हैं आप? अगर आप ईमानदार हैं और ये सरकार ईमानदार है, तो मैं सरकार से भी और सुप्रीम कोर्ट से भी निवेदन कर रहा हूँ कि बुद्ध गया का महाबोधि विहार जो बौद्धों का है, ऐतिहासिक दृष्टि से बौद्धों का है, जहाँ राजकुमार सिद्धार्थ को संबोधि मिली, पुरातत्व विभाग भी कहता है कि बौद्धों का है, सारी दुनिया ये कहती है बौद्धों का है, जबकि आज भी उसके प्रबंधन में हिंदुओं की भागीदारी है। ईमानदार लोगों, तुम बुद्ध गया के महाबोधि विहार के प्रबंधन को जितनी जल्दी से तुमने इसका फैसला किया, उतनी ही जल्दी जिन लोगों ने पिटीशन दायर किया हुआ है उस बुद्ध गया टेम्पल को लेकर के उसको तेजी से सुनो और उसका पूर्ण प्रबंधन बौद्धों को सौंपने का काम करो। वही एक बात और जानना चाहता हूँ, जब बौद्धों ने भी पिटीशन दायर किया अगर बौद्धों ने देरी से पिटीशन दायर किया तो आपने उस समय उसको स्वीकार क्यों कर लिया था? अरे आप जजमेंट के समय यही कह देते कि भाई ये पहले से मुकदमा लड़ रहे थे, इन्होंने पहले से यानी जो इनका हक हकूक की बात चल रही थी, बौद्धों ने देर से किया, इसलिए उसकी सुनवाई नहीं हो सकती। कम से कम कुछ बोलते तो सही, उसमें चर्चा ही नहीं करना, बौद्धों की बात करना, यानी नीचे चपरासी से लेकर के कोर्ट क्या, यानी चुनाव आयोग क्या, या बड़े बड़े मिनिस्टर क्या, प्रधानमंत्री क्या, राष्ट्रपति क्या, सबके सब पूरे के पूरे लोग इस चीज़ में लगे हुए हैं। इतना झूठ बोलो, इतना झूठ बोलो, इतना झूठ बोलो कि झूठ को ही सच कर दो, और वही हो रहा है। आज झूठ के सहारे जिन चीज़ों पर आप कब्जा कर रहे हैं, कल आप कहेंगे ये ताजमहल भी ऐसा है, फिर कहेंगे ये मंदिर भी हमारा है, फिर आप ये कहेंगे ये किला भी ऐसा है, इस किले का भी नाम बदलो, इसका भी नाम बदलो, उसका भी नाम बदलो। लेकिन दिल दिमाग पर जो तुम्हारे में मुस्लिम घुसा हुआ है उसको तो दिमाग से बाहर निकालने की कोशिश करो। मुझे लगता है रात में भी तुम्हें मुस्लिमों को देख करके ख्वाब आता होगा, लेकिन इतना मैं ज़रूर जानता हूँ, युद्ध के मैदान में बम को छाती से बांधने वाला वो मोहम्मद हमीद मुसलमान था, कोई हिंदू नहीं था। इतना मैं ज़रूर जानता हूँ कि जब अकबर के ज़माने में, अकबर के साथ में वो राजा मानसिंह जो थे या जो और लोग थे, जिन लोगों ने उसके साथ जो है संबंध बना के रखे थे, राजपूत ने राजपूत को धोखा दिया। पद्मिनी कौन थी, उसे कौन लेके आया था चित्तौड़ में, अलाउद्दीन खिलजी को किसने निमंत्रण दिया था, वो कौन जाति के थे, किस समूह के थे। अगर इतिहास की बात पूछी जा तो सुरेंद्र अज्ञात ने किताब लिखी थी, हिंदू हारों की दास्तान है। तुमने कब युद्ध किए, कब तुमने जीते, तुम तो युद्ध के मैदान में से भागे।